11,400 करोड के PNB महा गोटाले के आरोपी कारोबारी नीरभ मोदी का पासपोर्ट रद्द कर दिया गया है कैंसल विदेश मंत्राले ने नीरभ मोदी और मेहुल चोकसी जो कि उनके रेलेटिव हैं गितांजली जेंस के रेलेटिव जो मालिक हैं उनके पासपोर्ट को भी रद् विदेश मंत्राले की तरफ से ये जानकारी हमें मिल रही है दोनों से एक हफते के अंदर जवाब देने के लिए भी कहा गया है हमारे साथ इस पूरे मसले पर बातचीत करने के लिए ब्रह्म प्रकाश दूबे जुड़ गया सीधा उनका रुक करते हैं ब्रह्म एक हफते के अंदर जो जवाब देने के लिए कहा गया है क्या है वो जवाब क्या मांगा है सवाल क्या पूछे गया है विदेश मंत्राले की तरफ से सबसे पहले की सिफारिश पर विदेश मंत्राले ने एक आरवाई की है और जो वैलेडिटी थी दोनों के पासपोर्ट की निरव मोदी की और इसके लिए निलंबित किया गया है और इसके साथ ही एक साथाई के भीतर उनसे जवाब मांगा गया है जो इडी में सवाल दिये ह और दोनों से जवाब एक सप्ताई के भीतर मांगा गया है और यदि एक सप्ताई के भीतर जवाब नहीं दिया जाता है तो पूरी तरह से रिवाप कर दिया जाएगा दोनों का पासपोर्ट जिसमें नीरव मोदी का भी पासपोर्ट है और मेहल चिनुवाई का भी है बहुत बहुत शुक्रिया सारी जानकारी के लिए ब्रह्मप्रकाश आपका आगे भी अपडेट हम लेंगे तो मेहल चौकसी और नीरव मोधी इन दोनों के पासपोर्ट को चार हफते के लिए कैंसल कर दिया गया है और इन दोनों से जवाब मांगा गया है कि क्यों ना आपका पासपोर्ट हमेशा के लिए रद्द कर दिया जाए अब हमें इंतजार करना होगा इन दोनों की तरफ से जवाब क्या आता है और क्या पासपोर्ट रद्द करने से आम आदमी का जो 11,400 रुपया डूब गया है जिसे ले उड़ा है नीरव मोधी वो वापस आप आएगा उ उसकी भरपाई कैसे होगी ये आज की तारीख में सबसे बड़ा सबसे वैलिट सवाल है